हाँ जी, क्या हाल है? I am so sorry इतना लेट हो गया इस बार, लेकिन आपको मेरी कंडीशंस पता था। But finally we are here with the last video of current affairs, right. तो ये वीडियो फरवरी मार्च फरवरी मंथ को कवर करती है, प्लस में मार्च का जो स्टार्टिंग के दस दिन है उनको बच्चे कवर करती है। तो this would be the last video in our series, ठीक है। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए, because आपके पास टाइम अभी बड़ा कम है, जो टॉपिक रिपीटेड है मैं उनको नहीं बताऊंगा, ठीक है, उनको मैं स्किप करूंगा और इसको हम थोड़ा सा क्रिस्प रखने की कोशिश करेंगे। ज़्यादा लंबी वीडियो को नहीं बनाऊंगा, पीडीएफ आपको शेयर कर दी जाएगी, पीडीएफ को आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो let's start it. चलो जी, सबसे पहली बात, Asian Development Bank committed loans worth rupees four point five six billion dollar in India. आप बोलोगे सर सारी की सारी वीडियोस आप ए डी बी से क्यों शुरू करते हो? भाई क्या करूं, लोन इतना दे रहा है, क्या करें। तो देखो, अब हम एशियन डेवलपमेंट बैंक के बारे में इतनी बातें कर चुके हैं, तो आपको कमेंट सेक्शन में इसका हेडक्वार्टर बता देना और कब स्टैब्लिश हुआ था ये बात बता देनी है। मोटा मोटा जितने भी जो प्रोजेक्ट्स हैं ना, वो सारे के सारे प्रोजेक्ट्स हमें डिस्कस कर लेना है। इसी इतने पैसे में one point eight billion dollars towards Covid vaccine भी है। देखो ये सब आंसर तो यहीं पे मिल जाएगा, बट नहीं, देखो ये वही पूरा आंसर मैंने दिया हुआ है, लेकिन मैं कम से कम तीन बार इसको जरूर बता चुका हूँ एशियन डेवलपमेंट बैंक को, तो बार बार नहीं बताऊंगा। इसके प्रोजेक्ट डिस्कस कर लेते हैं। भाई कोविड रिस्पॉन्स के लिए उन्होंने इतना पैसा दिया, ठीक है। इन्होंने बेंगलुरु मेट्रो के लिए पैसा दिया। पेपर में प्रश्न आ सकता है बेंगलुरु मेट्रो को किसने फंड करा, वो आ सकता है। इसके अलावा तमिलनाडु अर्बन हाउसिंग प्रोजेक्ट के लिए उन्होंने पैसा दिया है, ठीक है। रूरल कनेक्टिविटी इन महाराष्ट्र बढ़ाने के लिए उन्होंने पैसा दिया है। झारखंड में वाटर सप्लाई इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने के लिए उन्होंने पैसा दिया है, ठीक है। मिजोरम में अर्बन मोबिलिटी के लिए उन्होंने पैसा दिया है। तो ये प्रोजेक्ट्स जरूर आपको इस इस वाली पीडीएफ से याद रखने हैं। बाकी तो एशियन डेवलपमेंट बैंक के बारे में तो आपको चीजें पता ही है, वही सब चीजें ही, राइट है। आर बी आई ने अपनी रेपो रेट को चार परसेंट रखा है, ये अब आपके लिए इंपॉर्टेंट बन जाता है। मैंने बताया था पेपर में जाने से पहले आपको repo rate, C R R, S L R ये सब चीजें पता होनी चाहिए। आप एक बार कमेंट सेक्शन में बताओगे repo rate, reverse repo rate, C R R और एस एल आर, इन चार वैल्यूज को बताओगे। आप सबको पता है हर दो महीने में एक मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग होती है जिसमें डिसाइड किया जाता है कि भाई ये रेपो रेट वगैरह क्या रखनी है। रेपो रेट कौन सी रेट होती है? रेपो रेट वो रेट है जिस रेट पे आर बी आई बैंक को लोन देता है। रिवर्स रेपो रेट जिस रेट पे बैंक आर बी आई को लोन देता है, ठीक है जी। सी आर आर क्या होता है? Cash reserve ratio. इसका मतलब क्या है कि इतना अमाउंट हार्ड कैश में बैंक को रखना पड़ता है। जैसे आपने अकाउंट पैसे में, मतलब I mean account में पैसा जमा करा तो जी अब बैंक जो है उसका कुछ भी कर सकता है। बैंक चाहे तो उसको हार्ड कैश में रखे, चाहे उसको लोन दे दे। मोस्टली लोन देना चाहता है because उससे उसकी कमाई होती है, लेकिन एक मिनिमम अमाउंट बैंक को अपने पास रखना पड़ता है because कल को आप निकलवाने आगे पैसे तो वापस ही कहाँ से मिलेंगे। तो that is known as C R R. S L R stand for statutory liquid ratio.
ये कौन सी रेशियो है? ये ऐसा पैसा है जो बैंक के पास हार्ड कैश में तो नहीं है लेकिन हाईली लिक्विफाइड फॉर्म में है, जब जरूरत पड़ेगी within a very sports short span of time वो आपका निकल के आ जाएगा। इसके गवर्नर आपको पता ही होनी चाहिए, शक्तिकांता दास है। ये सारी बातें इसमें लिखी गई है, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के बारे में लिखी गई है, ठीक है। चलो जी, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का जो चेयरमैन होते हैं वो आर बी आई के गवर्नर होते हैं बच्चे। इस कमेटी के टोटल छः मेंबर होते हैं, तीन ऑफिशियल और तीन non official, including R B I के गवर्नर एज ऑफिशियल मेंबर, ठीक है। इन्होंने ये चार परसेंट रखी। रिवर्स रेपो, देखो सारे आंसर आ ही जाते हैं। रिवर्स रेपो रेट बता दे थ्री पॉइंट थ्री फाइव है। मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी बच्चे क्या होते हैं कि जिसे उन्होंने पिनल रेट, बाई चांस आप सपोज करो एक परसेंट तक, मतलब एक लिमिट तक आप लोन ले रहे हो, उसके बाद बोलो मुझे तो और लोन चाहिए, मुझे तो और लोन चाहिए, आर बी आई बोलेगा नहीं दे रहा मैं तो, तो फिर फिर बोलेगा नहीं यार जरूरत है समझा करो, तो उसको पिनल रेट में मिलेगा। तो marginal standing facility is that value. Clear हो गया मामला? Is this मामला क्लियर? बिल्कुल क्लियर है। पेटीएम ने सबसे ज्यादा पेनिट्रेट करा है बच्चे डिजिटल पेमेंट्स में। ये पेपर का प्रश्न तो वैसे बन ही जाता है कि रिसेंटली कौन सी कंपनी ने सबसे ज्यादा पेनिट्रेट करा है बच्चे in terms of digital payment, तो आपने पता लग गया पेटीएम है, ठीक है जी। पेटीएम में ये देखो पेटीएम, फिर गूगल पे, फिर फोन पे, फिर ये सब चीजें हैं, ठीक है, स्टेट बैंक और ये सब। किसकी रिपोर्ट थी बच्चे? This report was Comscore report, ठीक है, जिस रिपोर्ट ने बेसिकली बात बताया है कि वो डोमिनेंसी जो है बेसिकली पेटीएम की रह गई है। Shekhar Sharma is the founder of Paytm, ठीक है। Next is W P I. W P I की बात हम पहले भी कर चुके हैं। डब्ल्यू पी आई की वैल्यू जो है ये ट्वेल्व पॉइंट नाइन सिक्स, जो कि पिछले महीने थर्टीन पॉइंट फाइव सिक्स थी, उससे थोड़ी सी कम आ गया। W P I stands for wholesale price index. Concept is very simple. Wholesale पे जो भी प्राइस है उनमें इन्फ्लेशन कितनी हुई है ये बताएगा आपका डब्ल्यू पी आई, ठीक है। डब्ल्यू पी आई में सर्विसेज नहीं आती है, सी पी आई में सर्विसेज भी आती है। ये होलसेल प्राइस में मिलने वाले गुड्स की बेसिकली इन्फ्लेशन बताता है। जो मैं फोर परसेंट वाली इन्फ्लेशन की बात कर रहा होता हूँ वो हमेशा सी पी आई की होती है, डब्ल्यू पी आई की उतनी नहीं होती है। देखो this is C P I. अच्छा, सी पी आई रिपोर्ट को पब्लिश कौन करता है? Central statistical office. और डब्ल्यू पी आई को कौन करता है? Office of economic advisory adviser. This is very very important from examination point of view कि who releases this report बच्चे, this is very very important, ठीक है। Government of India, World Bank sign loan agreement of एक सौ पंद्रह million dollar for implementing reward project. मैंने रिवार्ड प्रोजेक्ट के बारे में आपसे पिछले करंट अफेयर्स या उससे पिछले करंट अफेयर्स में बातचीत करी थी, राइट? हाँ जी, तो रिवार्ड प्रोजेक्ट के बारे में हमने बात करी थी। जल्दी से कमेंट्स, वैसे तो यहाँ पे सब दिख ही जाएगा आपको, मैं छिपा रहा हूँ आंसर, ठीक है। रिवार्ड रिवार्ड की फुल फॉर्म आपको कमेंट सेक्शन में लिखनी है कि क्या थी। दा वो वो ये था कि वर्ल्ड बैंक जो है वो लोन दे रहा है अपने को, ठीक है। तो वो वाली बात है। रिवार्ड की फुल फॉर्म मैंने एक्चुअली पिछले या फिर उससे पिछले वाले उससे मैंने कवर कराया था रिवार्ड प्रोजेक्ट के बारे में, तो आपको जरूर लिखना है कि अल्टीमेटली क्या था। बस इसमें फुल फॉर्म के अलावा पता है आपको ज्यादा कुछ जानने की जरूरत नहीं है। एक इसके अलावा मतलब This project is joint initiative Department of Land Resources, Ministry of Rural Development in association with World Bank. बस इससे ज्यादा मतलब फुल फॉर्म और ये अल्टीमेटली उसका काम क्या है, मतलब ऑब्जेक्टिव क्या है, इससे ज्यादा जानने की जरूरत है नहीं, ठीक है। Paytm payment bank becomes acquiring partner for e rupee service. बस इतनी ही न्यूज इंपॉर्टेंट है कि कौन सा बैंक जो है वो पार्टनर, मतलब किसने ई रूपी उसको खरीद लिया है बेसिकली, बस इतना ही है, इससे ज्यादा जानने की कोई जरूरत नहीं है इसमें। ये these are kind of one liners बच्चे, ठीक है। ई रूपी ई रूपी मतलब खरीदना मैंने गलत बोल दिया, ई रूपी तो आपको पता ही है कि अपनी पेमेंट वो मोदी जी ने लॉन्च करी थी, खरीदना गलत बोल दिया मैंने, ठीक है। लेकिन payment merchants to accept the cashless prepaid after acquiring partnership for e rupee service, मतलब कुछ नहीं, ई रूपी के साथ उन्होंने कोऑर्डिनेट कर दिया है। पेपर में क्वेश्चन इसी लाइन से आएगा, इससे ज्यादा कुछ नहीं आएगा। ई रूपी के बारे में थोड़ी सी बात हो सकती है कि ये क्या है भाई, कैशलेस एंड कॉन्टैक्टलेस पेमेंट है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसको लॉन्च करा था। This is like a prepaid gift voucher that would be, जिसको हम रिडीम कर सकते हैं, जैसे अमेजन वाउचर होते हैं ना, वैसे वाला सिस्टम है कि उसको हम रिडीम कर सकते हैं, ठीक है। It is not a platform but a mode of payment, ये आपको पता होना चाहिए। H D F C bank finances Asia's largest waste to energy plant in Indore. तो आपसे कोई पूछ ले कि भाई साहब largest waste to energy plant India का कहाँ पे लोकेटेड है, तो इंदौर एम पी में लोकेटेड है जी। कौन से बैंक ने फाइनेंस करा है, एच डी एफ सी ने फाइनेंस करा है। बस इससे ज़्यादा और क्या करोगे, इतना ही करंट अफेयर है, इससे ज़्यादा इसमें है नहीं चीज़ें, ठीक है। Government expects five point five billion investment in ethanol sector by दो हज़ार पच्चीस। आपको पता है अपने ब्लेंडिंग टारगेट्स है, दस परसेंट तक का ब्लेंडिंग टारगेट हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं। ब्लेंडिंग किसमें, अपने फॉसिल फ्यूल्स में, पेट्रोल में, डीजल में। देखो है क्या, हम उसमें इथेनॉल ब्लेंड करना चाह रहे हैं। एक तो इथेनॉल अपने घर की खेती है, तो क्रूड का जो अपने ऊपर वो मतलब इंपोर्ट का जो अपने ऊपर लोड पड़ता है, क्रूड ऑयल जो हम इंपोर्ट करते हैं वो लोड अपना कम हो जाएगा। दो हज़ार पच्चीस तक कह रहे हैं कि अल्टीमेटली हम इसको इसमें इतने इन्वेस्टमेंट कर देंगे, ठीक है। India aims to blend ten percent ethanol with petroleum this year and double it to बीस परसेंट बाय दो हज़ार पच्चीस। दो हज़ार बाईस तक दस परसेंट और दो हज़ार पच्चीस तक बीस परसेंट का अपना टारगेट है। These target are important from examination point of view, ठीक है। इथेनॉल ब्लेंडिंग वाला मैंने आपको ये सब वो तो बता ही दे क्यों है। Blue economy is the sixth dimension of government of India vision of new India by दो हज़ार तीस। तो पेपर में एक तो प्रश्न यही आ सकता है कि दो हज़ार तीस का जो हमने विजन बनाया है उसमें अपनी डायमेंशन हमने क्या क्या खोली है। तो जी blue economy is the sixth dimension. आप बोलोगे सर ये ब्लू इकोनॉमी क्या है? कुछ नहीं है, जो ओशन रिसोर्सेज है ना उसको हमें बेहतरीन से बेहतरीन तरीके से यूज करना है, that's it. इससे ज्यादा ब्लू इकोनॉमी में कुछ भी नहीं है, ठीक है। कभी सोचो कि पता नहीं क्या है ये ये ठीक है। ब्लू मतलब पानी, आपको ओशन बेस्ड जितनी भी चीजें हैं उससे आपको चीजों में डेवलपमेंट लानी है, चाहे वो फिर रिसोर्सेज हो, चाहे ट्रांसपोर्टेशन हो, जो भी हो, आपको बेसिकली डेवलपमेंट लानी है वहां पे। This is to this, इसके स्टेप्स वगैरह लिखे गए हैं। इंडिया का विजन है दो हज़ार तीस तक, मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं, उसमें से ब्लू इकोनॉमी भी, डिजिटल इंडिया बनाना है, पोल्यूशन फ्री बनाना है, रूरल इंडस्ट्रियलाइजेशन करना है, क्लीन रिवर करना है, सेफ ड्रिंकिंग वाटर करना है, ब्लू इकोनॉमी करना है, ठीक है। Ministry of civil aviation tableau named best ministry tableau for Republic Day दो हज़ार बाईस। Very very important. Ministries में मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन जो है उसका बेस्ट, उसकी बेस्ट झांकी रही बच्चे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। Ministry of education and ministry of civil aviation दो, ठीक है, दो रही है। पहली बार मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन में वो करा था, पार्टिसिपेट करा था, उसी में वो जीत गए भाई। आपको पता ही है सब आज के टाइम पे कितनी ज़्यादा सस्ती हो चुकी है टिकट्स वगैरह, ये सब आपको पता ही है। क्लियर है मामलो। P M dedicates to the nation दो सौ सोलह feet tall tall statue of equality, very very important. कहाँ पर इनोग्रेट हुआ बच्चों ये? हैदराबाद में इनोवेट हुआ। स्टैचू ऑफ इक्वलिटी किसका स्टैचू है? रामानुजाचार्य, रामानुजाचार्य का स्टैचू है, हैदराबाद में हुआ है, ठीक है। India is celebrating thousand birth anniversary as the festival of equality. Very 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 important. जब सौ वाली कोई चीज़ होती है, डेढ़ सौ वाली कोई चीज़ होती है, वही इतनी इंपॉर्टेंट होती है। तो this is thousand anniversary and Modi ji ने अपना वो भी करा है, क्या नाम है, इनोग्रेट भी करा है, तो ऑब्वियसली बनी जाता है। इसको मैंने करंट अफेयर में भी अच्छा खासे लेवल पे कवर करा था। This is very important, I am telling you very important. आ सकता है, इसको अच्छे से पढ़ लेना पूरा, ठीक है। क्यों स्टैचू ऑफ इक्वलिटी बोला गया सब कुछ। P M kick start fifteen anniversary celebration of I C R I set and inaugurate two research facility. चलो इस पहले फुल फॉर्म पता होना चाहिए, International Crop Research Institute for the Semi Arid Crops, this is the full form. कहाँ पे लोकेटेड है बच्चे इसका headquarter? Headquarter located in Hyderabad, ठीक है जी। हाँ ओके, अरे भाइयों बहनों, G Kishan Reddy to inaugurate first ever global summit on reimagining re-imaging museum in India. Very very important. Minister of Culture, Tourism and Development of North East Region is G Kishan Reddy. उन्होंने बच्चे इनोग्रेट करा है reimaging museums in India, virtually inaugurate हुआ है बच्चे दो हज़ार बाईस हैदराबाद में, ठीक है। इसमें अलग अलग कंट्री से पार्टिसिपेंट्स आए थे, सबने पार्टिसिपेट करा था और अल्टीमेटली एक अच्छा मतलब एक इवेंट रहा है ये, ठीक है। मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर, ठीक है। Jammu and Kashmir become the first union territory to be integrated with national single window system. This is very important. देखो जम्मू कश्मीर में बहुत सारी चीज़ें इस टाइप की हुई है because अब यूनियन टेरिटरी बन गया है तो सीधा we can implement जो हम चाहते हैं, ठीक है। तो जम्मू कश्मीर में काम आज के टाइम पे अच्छा हो रहा है, तो it is first union territory to on board the national single window system कि भाई देखो जो भी कुछ मतलब this is related to business only, ये ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में बहुत हेल्प करेगा कि एक ही विंडो के थ्रू जो भी इन्वेस्टर्स वगैरह हैं जिसको इंडस्ट्री वगैरह एस्टेब्लिश करनी है उसके सारे काम एक साथ हो जाएंगे बच्चे, ठीक है। तो this is kind of very important. Single windows का मतलब समझ गए ना, सिंगल विंडो मतलब एक ही जगह अब सब कुछ काम हो जाएगा, अब अलग अलग चीज़ों के लिए अलग अलग घूमने की जरूरत नहीं है। It is one stop digital platform जो इन्वेस्टर्स को प्री अप्रूव प्री ओपर मतलब प्री ऑपरेशन अप्रूवल्स के लिए बेसिकली एक वो देता है कि भाई यहाँ पे आप सब चीज़ें अपनी कर सकते हो, तो इन्वेस्टर ईजिली आएगा यहाँ पे। इंडियाज प्रेस फ्रीडम रिपोर्ट दो हज़ार इक्कीस, risk and rights and risk analysis group इस रिपोर्ट को बच्चे रिलीज करता है। अकॉर्डिंग टू रिपोर्ट तेरह media house and newspaper were targeted in the country. एक सौ आठ जर्नलिस्ट को अटैक करा गया, छह जर्नलिस्ट को मारा गया पिछले उसमें। तो देख लो कि हमारा फिर जो फोर्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी है वो कहाँ जा रहा है, आप देख लो। इंडिया की रैंक एक सौ बयालीस है out of one eighty world press freedom index में। बहुत ही बुरी मतलब है कि मतलब हमारी जो मीडिया है that is not free, मतलब ऐसा ये रिपोर्ट बोलती है बेसिकली, ठीक है। क्या ही बोलने, बस वो वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट थी वाली, तो वो जो वो थी वो तो अपनी लोकल रिपोर्ट है। दो हज़ार बाईस इंटरनेशनल इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स, ठीक है, इसकी रिपोर्ट क्या बोलती है बच्चे? इसकी रिपोर्ट बोलती है कि इंडिया ने ओवरऑल इंप्रूव करा है, इंडिया की रैंक तैंतालीस है आउट ऑफ पचपन कंट्रीज, ठीक है। तो अब देख लो, मतलब इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी का मतलब समझ रहे हो, जो पेटेंट वगैरह नाम कराते हैं ना, पेटेंट कॉपीराइट वगैरह, this is this is this, ठीक है। जैसे मान लो मैंने कुछ नया डिस्कवर करा है तो मैं अपने नाम पे पेटेंट करा लूँ उसको, so that is intellectual property rights. तो ओवरऑल इंडिया इंप्रूव कर रहा है, बट स्टिल हम अभी वहाँ तक नहीं पहुँच पाए हैं जहाँ तक हमें पहुँचना है, बट चलो कोई नहीं, जैसा भी है, ठीक है। ये बच्चे पैरामीटर्स होते हैं, patent, copyright, trademark, design right, trade secrets, commercialisation of I P assets, enforcement, systematic efficiency, ये सब पैरामीटर्स हैं, ठीक है। इंडिया हम तो थोड़ा सा बिलीव करते हैं कॉपी करने में। India and U A E signed first free trade agreement बच्चे, तो ये पेपर में प्रश्न आ सकता है कौन सी पेनिनसुलर कंट्री ने अभी फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन करा है, तो जी इंडिया एंड यू ए ई ने मिलके मतलब एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन करा है। This is their first free trade agreement. तो ठीक है, एक मई दो हज़ार बाईस से इसको इम्प्लीमेंट कर दिया जाएगा, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ये देखो बेनिफिट्स बहुत है, आपको याद हो मेरी करंट अफेयर क्लास, तो हम काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट एक्सपोर्ट करते हैं with U A E, we do a lot export, काफ़ी अच्छा अच्छा करते हैं यहाँ पे, मतलब अच्छा है, ठीक है। I I T Hyderabad launches Swarajyability, India's first A I power job portal. Very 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 important कि कोई मतलब पेपर प्रश्न कैसे हो सकता है, इंडिया का पहला artificial artificial intelligence powered job portal कौन सा है, तो स्वराज्यबिलिटी का है। कौन कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ने इंस्टीट्यूट ने लॉन्च करा है, आई I T Hyderabad ने लॉन्च करा है। तो this is kind of बहुत इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है।
ठीक है। W H O launches quit tobacco app. तो एक तो आपको ये पता लग गया, सीधा सीधा क्वेश्चन जो बन रहा है कि क्विट टोबैको ऐप कौन सी ऑर्गेनाइजेशन जो है वो बेसिकली लॉन्च कर रही है, तो डब्ल्यू एच ओ ने बेसिकली ये लॉन्च करा है क्विट क्विट टोबैको ऐप, ठीक है जी। बस इतना ही बहुत है, बाकी तो डब्ल्यू एच ओ के बारे में आप जरूर जान सकते हैं कि जिनेवा में इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है। ये कोलेबोरेशन मतलब जो भी है, चलो ये तो ठीक ही है, इसमें तो क्या ही है। Assam becomes first state to launch night navigation mobile app in rivers. Very very important. जब भी कोई स्टेट पहली स्टेट बनती है या वर्ल्ड में पहला काम करते हैं, इंडिया में पहला काम करते हैं, तो it become very very important. तो मैंने बताया असम जो है पहला स्टेट बन गया है to launch night navigation mobile app in rivers. This is an important phenomena, ठीक है। I I T Roorkee launches Kisan mobile app. Clear है, एक क्वेश्चन तो ये बन गया। दूसरा क्या बन गया है कि what is किसान। तो किसान इज आपको पता है जो किसानों के खातों में पैसे आते हैं हर क्वार्टर, that comes under बच्चे किसान ऐप, पीएम किसान ऐप के अंडर वो सारा सिस्टम आता है, ठीक है जी। Argentina beat beat Chile four two in Pan Am women cup final, ठीक है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि जी हॉकी में बेसिकली पैन एम मतलब हॉकी की वो है ये, ठीक है, उसमें अर्जेंटीना ने चिले को बीट कर दिया है, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। ऑस्ट्रेलिया ओपन में राफेल नडाल ने हराया है बच्चे डेनिल मेडवेदेव को, तो इक्कीस ग्रैंड स्लैम जीतने वाले बच्चे ये मतलब अकेले बंदे बन गए हैं, बाकी सबने बीस जीते हुए थे अभी तक, बाकी सबने बीस जीते हुए थे, अब ये इक्कीसवें मतलब इक्कीसवां ग्रैंड टाइटल इन्होंने जीत लिया है एंड it become important बच्चे। ऐसे नॉर्मली नहीं था बट इक्कीसवां हो गया है तो इम्पोर्टेंट बच बन ही गया, ठीक है। चार होते हैं बच्चे grand slam, one is Australia Open, French Open, Wimbledon and U S Open, ये चार चार ओपन होते हैं जिनको ग्रैंड टाइटल्स बोला जाता है, ठीक है। वुमेन्स हॉकी एशिया कप दो हज़ार बाईस, India wins bronze and Japan जो है गोल्ड जीता है। तो this is important, very very important because हमारी टीम ने इसमें ब्रॉन्ज जीता है। तो वुमेन हॉकी एशिया कप दो हज़ार बाईस में इंडिया ने जीता है बच्चे ब्रॉन्ज और जापान ने जीता है टाइटल यानी कि गोल्ड, ठीक है। So it is it is important, clear है। और जापान ने किसको हराया बच्चे? साउथ कोरिया को हराया। टूर्नामेंट कहाँ पर हुई थी? ओमान में हुई थी, Muscat Oman. I C C under nineteen world cup बच्चे इंडिया जीता है, सबको पता ही है, ठीक है। इंग्लैंड को हराया है, फिफ्थ टाइम इंडिया ने जीता है, बहुत ज़्यादा मतलब इम्पोर्टेंट वो रहा है, मतलब ज़बरदस्त ज़बरदस्त।
इंग्लैंड को हमने हराया है और छठी बार जीते हैं। ओडिशा ओपन दो हज़ार बाईस, Unnati Hooda becomes youngest women single title, ठीक है। तो ओडिशा ओपन दो हज़ार बाईस में Unnati Hooda basically single title जीतने वाली यंगेस्ट खिलाड़ी बन गई है। और भी खिलाड़ी न्यूज़ में है, but she is the youngest, इसलिए इंपॉर्टेंट बन जाता है, ठीक है। विंटर ओलंपिक्स दो हज़ार बाईस बीजिंग में बीजिंग में बच्चे कंक्लूड हुए हैं, आपको पता ही होगा। देखो सारी स्पोर्ट न्यूज़ मैंने कितने अच्छे तरीके से इस वाले उस करंट अफेयर में कवर कर दी। भाई विंटर ओलंपिक्स हुए दो हज़ार बाईस में हुए, आपको बताना है अगले विंटर ओलंपिक्स जो कि दो हज़ार छब्बीस में होने वाले हैं वो कहाँ पे होने वाले हैं, आपको ये बताना है। बाकी ओलंपिक्स की मैंने आपको बात करी थी, समर ओलंपिक्स की भी आपको बताना है दो हज़ार चौबीस, दो हज़ार अट्ठाईस, दो हज़ार बत्तीस ये ओलंपिक्स आपके कब हुए हैं, मतलब कब होने हैं, ये बेसिकली आपको बताना है। तो जी ठीक है। अच्छा, ये बीजिंग पहला सिटी बन गया है जिसने समर एंड विंटर ओलंपिक्स दोनों ही बेसिकली होस्ट करे हैं। सिंबल मतलब मोटो, मास्कट, ये सब आपको पता होना चाहिए। बीइंग डुएन यांग मास्कट था, मोटो था टुगेदरनेस फॉर अ शेयर्ड वो। कंट्री की बात करें, नॉर्वे टॉप पे रहा है, जर्मनी सेकंड पे रहा है, चाइना थर्ड पे रहा है, यू एस ए फोर्थ पे रहा है, फिफ्थ पे स्वीडन रहा है। टॉप वाला ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, चाइना ने होस्ट करा तो चाइना का बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इंडिया नहीं कर, India one athlete participated in दो हज़ार बाईस winter Olympics, that is alpine ski skier Arif Khan, ठीक है। तो वो कुछ नहीं जीत पाए हैं। Mirabai Chanu wins gold at Singapore weight lifting internet, बोलो मतलब वो क्या बोलते हैं, international. Mirabai Chanu wins gold at Singapore weight lifting international. बस इतना ही होना चाहिए कि सिंगापुर वेट लिफ्टिंग इंटरनेशनल में ये क्या है। इसी के साथ ही क्वालिफाई भी कर गई है बच्चे फॉर दो हज़ार बाईस कॉमनवेल्थ गेम्स, ठीक है। India's navy's fifth Scorpene submarine Vagir began sea trial. आपको पता होना चाहिए टोटल छः ये सबमरीन्स आनी है, जिसमें से पांच ने अपना ट्रायल शुरू कर दिया है, ठीक है। तो टोटल छः आनी है आपकी, छः आपको छः के छः के नाम बताने हैं बच्चे, ठीक है। मुझे याद नहीं कि मैंने यहाँ पे डाला था या नहीं डाला था, नहीं डाला है मैंने यहाँ पे, ठीक है। तो आपको छः के छः के नाम बताने बच्चे। Indian air force and Oman air force begins eastern bridge six air exercise in Jodhpur. Important है, आपको पता होना चाहिए कि ईस्टर्न ब्रिज एक्सरसाइज किस किस के बीच में होती है और कहाँ पर हुई है, बस इतना ही तो आपको पता होना चाहिए, इससे ज़्यादा तो और क्या ही पता होगा कहाँ पर हुई है और किस किस के बीच में होती है। ओमान की थोड़ी बहुत लोकेशन वोकेशन देख लो।
हाँ जी, next is I F to participate in exercise Cobra Warrior in United Kingdom in March दो हज़ार बाईस। तो आपको पता होना चाहिए कि भाई कोबा कोबरा वॉरियर किस किस के बीच की एक्सरसाइज है और कहाँ पर हुई है। तो जो इंडिया यूके के बीच की एक्सरसाइज है, कहाँ पर हुई है, यूके में हुई है इस बार, ठीक है जी। तो ये था, ठीक है, कोबरा वॉरियर एक्सरसाइज की बात हो गई है। ये एक्सरसाइज कैंसिल भी हुई थी, कौन सी हुई थी यार, हैं ये हुई है क्या, the Indian Air Force on Saturday, हाँ हाँ यही यही हुई थी। मैं वही तो कह रहा था कि एक एक्सरसाइज कैंसिल भी हुई थी, हाँ तो यही है। किसने क्या बोला है ये, फिर न्यूज़ क्या थी, हाँ देखो ये था ना, हाँ हाँ ये मैं वही तो नहीं कैंसिल हुई थी ये, because of जो अपना ये क्राइसिस चल रहा था ना, यूक्रेन रशिया वाला क्राइसिस चल रहा था, इस टाइम पे जितने भी एक्सरसाइजेस थी ना उनसे विड्रॉ कर लिया था सारी कंट्री ने, because इस टाइम पे थोड़ा सा ठीक सा नहीं लगता ये वाली चीज़ ना, तो ये वाली चीज़ हो गई। नेक्स्ट चलते हैं। हाँ जी, तो नेक्स्ट है third India Japan joint exercise ex Dharma Guardian दो हज़ार बाईस बिगेन एट बेलगवी, बेलगवी है बेलगांव है, चलो पहली बात तो आपको पता होना चाहिए, हाँ देखो पूरा पुराना नाम बेलगाम ही था ना, हाँ तो आपको पता होना चाहिए कि धर्मा गार्जियन एक्सरसाइज जो है किस किस के बीच में होती है, तो इंडिया जापान के बीच में होती है। इंडिया जापान के बीच में होने वाले दूसरी एक्सरसाइज के नाम भी आपको पता होना चाहिए। बस बाकी तो मामला ओपी है, इतना कुछ दिक्कत वाली बात है नहीं किसी तरीके से। देखो अच्छा दूसरे लिख दे मैंने मालाबार, जिमेक्स, शिन्यूमेट्री सब लिख देता हूँ मैं, फिर वो आपको होमवर्क भी देता हूँ, तो आपको होमवर्क कुछ बचता नहीं है। Indian Navy multilateral exercise Milan दो हज़ार बाईस, this is very very important. Last year because of Covid cancel हो गई थी, इसमें बहुत सारे कंट्रीज ने बच्चे पार्टिसिपेट करा है। विशाखापट्टनम में एक्सरसाइज हुई है ये, इंडिया ने होस्ट करी है ये एक्सरसाइज मिलन, ठीक है, फरवरी में हुई है। Largest participation three throughout the world, very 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 important, this is literally very important, ठीक है। P R Sreejesh become first Indian man to win World Games Athlete of the Year award, very important. P S Sreejesh पहले इंडियन बने हैं to win World Game Athlete of the Year award, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये हॉकी प्लेयर हैं बच्चे, ये हॉकी प्लेयर, ठीक है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। New Zealand allrounder Daryl Mitchell wins I C C Spirit of the Cricket Award दो हज़ार इक्कीस। I C C Spirit of the Cricket Award दो हज़ार इक्कीस मिला है डैरिल मिशेल को, जो भी नाम प्रोनाउंसिएशन जो भी रहेगी इसकी, I don't know, ठीक है। Spirit of Cricket Award for decade, very great, Mahendra Singh Dhoni. Uttar Pradesh selected as the best state tableau of Republic Day parade. Maharashtra win in popular choice award. आपको मैंने मिनिस्ट्री बता दी थी, एजुकेशन सिविल एविएशन, ये स्टेट का बता दिया, पॉपुलर चॉइस बता दी महाराष्ट्र, ठीक है। ऑब्वियसली राम मंदिर हमने यहाँ पे दिखाया था, this is Maharashtra.
ठीक है, ये देख लो, मजे लो, ऐसा लग रहा है रिपब्लिक परेड यहीं देख रहे हो, नहीं? देख बेस्ट स्टेट बताया मैंने, वो ऑनलाइन पोल हुआ था ना, उसमें हुआ था। Best marching contingent Indian Air Force, best marching contingent among C P F C R P F, ठीक है, Ministry of Communication and Department of Post, इनको मिला बेस्ट वो। Atal tunnel officially recognized as the longest highway tunnel above दस हज़ार feet by World Book of Records. ये अभी तक हम करंट अफेयर में वैसे पढ़ते आए थे, finally World Book of Records ने इसको मेंशन कर लिया है, तो अपने लिए एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है बच्चे ये। तो this is important, और इस बार पेपर में प्रश्न पूछा जा सकता है, आपसे पूछा जाएगा कि अटल टनल कौन कौन सी उसको मतलब कहाँ पर है, वे रोहतांग पास पे है, ठीक है, और पीर पंजल रेंज में है, ये सब आपको पता होना चाहिए। इसने ऑल मतलब ज़बरदस्त काम इसने करा था। Bill Gates conferred Hilal ए पाकिस्तान, पाकिस्तान का हाईएस्ट अवार्ड है जो बिल गेट्स को बच्चे दिया गया है, ठीक है ना, sorry second highest civilian order है बच्चे, second highest civilian order. Gavi या गवी, मुझे नहीं पता कैसे पढ़ वो करेंगे। Gavi is the public private global health collaboration है, जो उसका काम है इम्प्रूव करना vaccination in low income countries. तो आपको ये जो वो है ना, मतलब गावी किस चीज़ से रिलेटेड है या गवी किस चीज़ से रिलेटेड है, ये आपको पेपर में प्रश्न पूछा जा सकता है, मतलब सीधा सीधा ऐसे ही प्रश्न आएगा। तो तो बताया कि मैंने गरीब गरीब कंट्रीज में इसको बेसिकली वो करने के लिए बिल एंड गेट्स की फाउंडेशन है, ठीक है, मिलिंडा एंड गेट्स की, ठीक है। Dada Saheb Phalke International Film Festival Award दो हज़ार बाईस प्रस्तुत करने जा रहे हैं हम, ठीक है। Film of the year award मिला है पुष्पा, बेस्ट फिल्म अवार्ड मिला है Shershaah, best actor award Ranveer Singh, ठीक है। ये सब देख लो आप, देख लो आप, ठीक है। दादा साहब फाल्के को फादर ऑफ इंडियन सिनेमा बोला जाता है। यू एन डी पी ने लॉन्च करा है new digital strategy towards achieving sustainable development goals. तो किसने करा है बच्चे? यू एन डी पी में डी पी ने करा है। इन्होंने दो हज़ार बाईस से पच्चीस वाला अपना प्लान लॉन्च करा है, उसमें ये बेसिकली सिस्टम करा है, ठीक है। वर्ल्ड वेटलैंड्स डे, आपको पता होना चाहिए कि टोटल कितने वेटलैंड्स हैं, और मैंने अभी आपको बताया भी था दो अच्छा दो फरवरी को वर्ल्ड वेटलैंड डे है। मैंने आपको भी बताया था कि अभी रिसेंटली कौन से वेटलैंड्स जो हैं वो ऐड हुए हैं, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। हैप्पी नेशनल वुमेन डे तेरह तारीख, happy day of social justice बीस फरवरी, और इसी के साथ सारा मामला ख़त्म, ठीक है। तो भाई इसी के साथ हम करंट अफेयर की अपनी इस कर इस एन डी ए की जर्नी की समाप्ति करते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको बहुत अच्छा लगा होगा ये। इसके साथ साथ एक जो आपका एन डी ए का एग्ज़ाम आ रहा है उससे रिलेटेड एक चीज़ मुझे आपको बतानी है कि एन डी ए एग्ज़ाम का जो एनालिसिस है बच्चे, N D A exam का जो एनालिसिस है we will do on tenth at five P M. इसमें आप देख लो, मैं रहूँगा, अर्पित सर रहेंगे, ये लोग रहेंगे वहाँ पे, जो श्याम सर रहेंगे, जो बेसिकली इसका एनालिसिस करेंगे, बहुत ही बेहतरीन तरीके से एनालिसिस करेंगे और बस गजब की चीज़ रहेगी आपके लिए। मतलब आंसर की, एनालिसिस, सब कुछ बेसिकली आपको मिलेगा। इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप सीधा अनअकैडमी वॉरियर्स पे जाके इस पर लाइक ठोक सकते हो। This is nice. ठीक है जी, चलो बेहतरीन हो गया मामला, ओपी हो गया। मिलते हैं आपसे आपके nda exam के लिए बेस्ट ऑफ लक। उम्मीद करता हूँ करंट अफेयर सब यहीं से आए। करंट अफेयर में देखो गारंटी तो होती नहीं है, but I have try to give my best, तो होप करता हूँ कि अच्छा रहे सब। ठीक है, चलो जी, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।